भारत ऐसा महान देश जो इस देश के मुल निवासे उन मिल निवासियों का कोई यहां कदर नहीं इज़त नहीं आज उन्हीं मुल निवासियों में से गोड़ हैं भारति अकिल भारतिय गोड़ महासबा यह लोग अपनी सम्मान और इज़त के लिए आज उस महान धरती जन्पत गाज़ेपूर के महमदाबाद शहीदी धरती पर मुदूद लोग हैं और यहां पर यह कारिकरम करने का मेज़त क्या था ? क्या इनका डिमान था ? क्या सासन से मंगा इनोंने । मैं आपसे जाना चाता हूँ आपका सुननाम क्या है लच्छमन गोर्ण तसील अध्याच महंदाबाद हमारी मांग थी कि हमारे अधिकारी गर करें कि महंदाबाद में गोर्ण जात नहीं पाए जाते हैं तो यह हमारा प्रोग्राम हर साल जीरे पर चलता था लेकिन मैंने अवसों तसील पर बनाया कि यह ल तो मैंने साहब को यहां बोला है पत्रत दिये कि हम गोण हैं उन्होंने कुछ बात बोले भी जात नहीं बन रहे हैं हमारी बच्चे जो है अनात्त पड़े हुए है नोकरी नहीं मिल रहे है तो हम कब तक इस तरसे जीते रहें गे अगर हमारा जात अगर नहीं बनेगा तो के लिए हम लग Upर लगनव तख आलवगन करने के लिए मनने के लिए तयार है हड़ध है तो सौप फिविश्ट साहब ने क्या स्भासन दिया पॉस्ट आज्याक जा रहा है लगा- dział A चरए उसमें लागटि ्यारा है जिससे म जारी किया जाए तो उसमें लिखा जा रहा है उस आदेश में कि यह जो है जात परिमार पर जात चर करके आख्या लेक करके अगर यह लोग ना प्रकार की चीज़ें 1369, 1356 तो हमारी अंसुची जात के बाद 1356 है न 1369 है तो इसको मैं कहां से दे पाऊंगा बड़ी मुश्किल तो यह नहीं तो इसलिए मैंने कहा सासन से यह आउगत कराएंगे कि जब हमारे पास यह 1369 नहीं है तो मैं इसको कहां से दूगा इसका मतलब कि हम रूट पर विख मांगे तो इसको हम निगत कराने के लिए अपने सासन से अपने लखनाव से सारी व्योस्ता से में लड़ूंगा और उनको अउगत कराऊंगा देखें बहुत बड़ा समस्या एक है 1369 तेरो सो शप्पन थसली का रिकार्ड शाहिए लेकिन ये रिकार्ड इन मुनलिवासियों को कहां मिलेगा इनके पास न घर है न दुआर है न खेत है न जमीन है इस देश के मुनलिवासी हैं लेकिन इहां के मुनलिवासियों को जिस तरह से इहां की जो सथा आई आरियन समाज जो आया जिसने हटा करके अपने आपको कबजा कर लिया और वो ही सबसे बड़ा मुनलिवासी हो गया और ये असल देश के मुलनिवासी जो हैं आज बेर मिना मिलनिवासी के हो गए हैं अब मुहमदाबाद धर्ती से 18 अगस्त 1942 को इसी धर्ती से एक करांती उठीजी देश की अजादी के लिए अगर सरकार न इस पर धियान नहीं दिया मैं समझता हूँ कि भारत के मुलनिवासी गोंड समाज जो है इसे करांती बिलंद करेंगे 72 नियूज के लिए जाविद बिर अली की विशेज ग्राउंड रिपोर्ड एक एक हुआ और बैटे हुए हैं बदूर्ग भी हैं मैं इसे जानना चाहता हूँ कि आप लोग यहां पर आये हैं कि इस बात को रख कर क्या हैं और अपनी समाज के लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं और जो आपके साथ अन्याय हो रहा है इसकी रड़ाई कैसे रड़ेंगे आप लोग जी सबसे पहले मैं बता दूं कि मेरा नाम विश्नु गोंड परस्ते हैं मैं एक गोंड जाती का हूँ और हम लोग अदिवा हमारी जो कल्चर है हम ये सब को पता है कि यह बतानी की जरोद भी नहीं है क्योंकि एस चीज सब को पता है कि हम यह के असली मूल निवासिय diam 52 दूं की आ संसकार होता है तीन संसकार होते हैं ये तीनों संसकार हम अपनी कलचर से ही करते हैं जैसे कि आप वहां पे आए तो देखे होंगे कि पांच कलस अस्थापित किया गया था तो पांच कलस का मतलब होता है कि हमारे जो यह पांच तत्व है जिसको हम सब ने पड़ा हुआ है कि हमारे विद्यालेव में बताया जाता है कि पांच तत्व से शरीर मिलकर बना हुआ है तो हम इसको मानते हैं कि यह पाच सक्ति है अगर इस पाच सक्ति में से अगर कोई भी सक्ति ना रहे तो उस इंसान का कोई भी अस्तित्व नहीं है तो ये पाच सक्ति ही हमें जीवित रखती है और इसलिए हम इसी प्राकृतिक की ही पूजा करते हैं हम लोग और किसी का भी हम लोग पूजा नहीं करते है अपने प्राकृतिक का पुचा करते हैं और अपने माता-पिता को ही भगवान मानते हैं भगवान का असली मतलब यह होता है कि भूसे भूमी, गौसे गगन, अज़े अगनी, वायू और जल्ग यही भगवान का असली मतलब होता है अगर कोई भी बैख्या करेगा, कोई भी इसका संदी विछेद करेगा, यही आएगा हम लोग भूमक हैं, जैसे अलग-अलग समुदाय में होता है कि हिंदू समुदाय में है कि डामड यह कराते हैं, साधी विवा कराते हैं उसी तरह से हमारे समुदाय में यह है कि भूमक ही साधी विवा कराते हैं और मुठवा साधी विवा कराते हैं हम लोग को हमारे संस्क्रिती में हमारे समाज में हम लोग को अधिकार मिला है कि भूमक साधी जो भी संस्कार है वो भूमक कराएंगे मुठवा कराएंगे आप लोग ब्रामर समाज को मानते नहीं हैं जी ब्रामर समाज को हम मानते हैं लेकिन उनका जो कल्चर है उस कल्चर को हम नहीं मानते हैं रामर समाज को मानते हैं लेकिन जागते हैं जागते हैं लेकिन आप लेकिन